हाय गाइस, आज हम लोग देखने वाले हैं कि Django project किस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि django कैसे इंस्टॉल करते हैं और django इंस्टॉल करने के लिए आपको वर्चुअल env का यूज़ करना चाहिए। वर्चुअल env क्यों यूज़ करना चाहिए ये भी मैंने आपको बताया था और कैसे यूज़ करते हैं उसका भी मैंने आपको बताया था पूरा डिटेल में। तो मैंने पहले से वर्चुअल env इंस्टॉल किया हुआ है। मैं यहाँ पर आपको वर्चुअल env क्रिएट करना, उसे एक्टिवेट करना, django इंस्टॉल करना और इंस्टॉल करने के बाद django का प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं ये सारी चीज़ें आपको दिखाने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले समझते हैं कि Django project होता क्या है इसका और एक बेसिक आइडिया ले लेते हैं कि Django project का मीनिंग, यहाँ पर प्रोजेक्ट का मतलब क्या होता है, ये हम लोग एक बेसिक आइडिया यहाँ से ले लेते हैं। So Django project, a Django project may contain multiple project application, which means a group of application and files is called as Django project. An application is is a part of Django project. देखिए Django project एक कोई भी कुछ भी हो सकता है। Django project का मतलब क्या हुआ कि कोई सा भी आप जो भी प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं वह प्रोजेक्ट, लेकिन उसके अंदर में मल्टीपल एप्लीकेशंस होते हैं। जैसे क्या था, नॉर्मली हम लोग प्रोजेक्ट को एप्लीकेशन भी कहते हैं। जैसे कौन सा एप्लीकेशन बना रहे हो भाई, बना रहा हूँ मैं सोशल मीडिया एप्लीकेशन या फिर कोई अदर स्कूल मैनेजमेंट का मैं एप्लीकेशन बना रहा हूँ, इस तरीके से हम लोग बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रोजेक्ट और एप्लीकेशन दो अलग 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 ट्रीट किया गया है। तो ये समझना जरूरी है कि प्रोजेक्ट का मतलब क्या और एप्लीकेशन का मतलब क्या। यहाँ पर django कहता है कि एक प्रोजेक्ट में मल्टीपल एप्लीकेशन हो सकते हैं। जैसे एक प्रोजेक्ट है हमारा S M S, S M S means school management system. अब इसके अंदर अलग अलग एप्लीकेशन हो सकता है। जैसे कि इसके स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम का एक पार्ट हो सकता है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो उसको रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन कहेंगे। इसी एक प्रोजेक्ट का यानी कि स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम यानी कि एस एम एस प्रोजेक्ट का ही एक पार्ट है रजिस्ट्रेशन ऐप। दूसरा पार्ट हो सकता है फीस ऐप, तीसरा पार्ट हो सकता है एग्जाम ऐप, फिर हो सकता है रिजल्ट ऐप, फिर इसी तरीके से attendance app, teachers app, students app, और भी बहुत सारे एप्लीकेशन हो सकते हैं। तो एक प्रोजेक्ट के अंदर मल्टीपल एप्लीकेशन होते हैं और ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन मिलकर django में एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। इससे सेपरेशन बड़ी अच्छा होता है। मतलब अगर आपको रजिस्ट्रेशन ऐप जैसे आपने क्रिएट किया, स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम में आपने रजिस्ट्रेशन ऐप क्रिएट किया, तो रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड जो भी कोडिंग रहेगा वो आप इसके अंदर में करेंगे, इसी एप्लीकेशन अंदर में अंदर में करेंगे। अब कल को आप मान लीजिए होटल मैनेजमेंट सिस्टम क्रिएट करते हो, आप इसी रजिस्ट्रेशन ऐप को माइग्रेट करके उसमें यूज़ कर सकते हो। बस थोड़ी बहुत कुछ चीज़ें चेंज करनी आपको पड़ सकती है, लेकिन अगर आप अच्छे तरीके से डिजाइन करते हो अपने प्रोजेक्ट को तो कुछ भी चेंज ज़्यादा कुछ चेंज करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी तरीके से अगर अटेंडेंस ऐप होता तो वह अटेंडेंस ऐप आप किसी अदर जैसे होटल मैनेजमेंट में भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर एम्प्लॉय आ रहे हैं या नहीं ना, नहीं आ रहे हैं, अटेंडेंस वहाँ भी मेंटेन करना है तो वहाँ भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसीलिए ये अप्रोच यहाँ पर यूज़ किया गया है कि एक प्रोजेक्ट हो गया और उसके अंदर मल्टीपल एप्लीकेशन हो गए, यानी कि पार्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गए। तो समझ में आ गया कि Django project किसे कहते हैं और प्रोजेक्ट के अंदर में एप्लीकेशन किसे कहते हैं और एप्लीकेशन का मीनिंग क्या होता है। ओके, क्लियर, होपफुली आपका क्लियर हो गया होगा। अब देखिए कि प्रोजेक्ट क्रिएट कैसे करते हैं। तो क्रिएट करने का दो तरीका मैं आपको दिखाता हूँ। एक्चुअली तरीका एक ही है, लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता है वैसे जैसे हम थोड़ा सा और ईजी तरीका ढूंढते हैं, इसलिए मैंने इसमें दो लिख दिया हुआ है कि if no project folder exist, यानी कि प्रोजेक्ट फोल्डर आपका पहले से एग्जिस्ट नहीं करता है, उस केस में आप प्रोजेक्ट फोल्डर बनाना चाहेंगे। उसके लिए आप लिखेंगे Django admin, Django dash admin. पहले तो django को इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद django डैश एडमिन, फिर स्टार्ट प्रोजेक्ट, ये एज इट इज़ लिखना है, फिर आपको प्रोजेक्ट का नाम लेना है, जैसे कि Django dash admin start project S M S, यानी कि स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम का मैंने एस एम एस लिख दिया हुआ है। तो एक ये तरीका होगा जब आपका प्रोजेक्ट फोल्डर एग्जिस्ट नहीं करता तब। दूसरा तरीका जब आपका प्रोजेक्ट फोल्डर एग्जिस्ट करता हो, नॉर्मली हम लोग ये यूज़ करते हैं आजकल कि प्रोजेक्ट फोल्डर पहले बना लिया, फिर उसमें हमने वर्चुअल एनवी क्रिएट कर लिया, अब हम लोग अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे होते हैं। तो उस केस में आपको लिखना है Django dash admin start project, और प्रोजेक्ट का जो भी नाम रहता है, यहाँ प्रोजेक्ट का नाम मतलब जो प्रोजेक्ट फोल्डर का नाम रहेगा वह लिखा जाता है, उसके बाद डॉट लिखा जाता है, और सेम वही सिंटेक्स और एग्जाम्पल आप देख सकते हैं Django dash admin start project S M S dot, space देकर डॉट लिखना होता है। तो चलिए देखिए यही चीज़ अभी सी एम डी में प्रैक्टिकल करके देखते हैं। सो, क्या करना है हमें, हमें जाना है, हमें कहाँ पर क्रिएट करना है पहले वो देख लेते हैं। तो मुझे क्रिएट करना है, मैं सी डी सी ड्राइव पे चलता हूँ पहले, सी ड्राइव पे आ गया मैं, और मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया यहाँ पर django 5 के नाम से, इस पर मैंने एक इस तरीके से सी एच वन क्रिएट किया था। तो मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ जब फोल्डर हमारा एग्जिस्ट नहीं करता, यानी कि ये प्रोजेक्ट फोल्डर हो गया सी एच वन हमारा, ये मेरा एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, अभी कोई प्रोजेक्ट फोल्डर हमारा नहीं है यहाँ पर। मुझे सी एच टू के नाम से एक प्रोजेक्ट बनाना है django का, तो कोई भी एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट फोल्डर हमने नहीं बनाया हुआ है। तो उस केस में क्या करेंगे, जैसे मुझे पहले आना पड़ेगा django 5 के अंदर में, तो django 5 के अंदर में डी I R करता हूँ मैं, यहाँ आपको सी एच वन एक प्रोजेक्ट दिखता है, बट इसका अभी ये पिछले वीडियो का था, अभी का नहीं है। यहाँ आपको पहले एक वर्चुअल एनवी क्रिएट करनी पड़ेगी। वर्चुअल एनवी आपका ऑलरेडी इंस्टॉल रहना चाहिए, तो पी I P freeze करके आप इसको चेक कर सकते हैं कि वर्चुअल एनवी देखिए हमारा इंस्टॉल है। अब लिखना पड़ेगा वर्चुअल ई एन वी, और ई एन वी का नाम तो वी एन वी, इंटर की प्रेस करते हैं और ये हमारा क्रिएट हो गया। क्रिएट होने के बाद इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। एक्टिवेट करने के लिए आप यहाँ पे लिखेंगे वी एन वी, जो भी वर्चुअल एनवी का नाम है वह स्लैश स्क्रिप्ट स्लैश एक्टिवेट, और इंटर की प्रेस करेंगे, देखिए वर्चुअल एनवी एक्टिवेट हो गया, एक्टिवेट हो गया। अब यहाँ पर आपको लिखना है django, माफ़ कीजिएगा यहाँ पर पी I P freeze कीजिए पहले, देखिए कि आपका django इंस्टॉल है या नहीं। हमने क्रिएट किया वर्चुअल एनवी, फिर एक्टिवेट किया, अब हम चेक करें कि django इंस्टॉल है या नहीं। django इंस्टॉल नहीं है, देखिए ये ब्लैंक दिखेगा आपको। django इंस्टॉल करना पड़ेगा, P I P install Django, enter की प्रेस करते हैं और इस सी एन वी के अंदर में हमारा django इंस्टॉल हो रहा है। देखिए django हमारा इंस्टॉल इंस्टॉल हो चुका है, इसको आप देख सकते हैं पी I P freeze करके django मिल गया। अभी django का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा Django dash admin start project, और प्रोजेक्ट का क्या नाम रखना है, जैसे मुझे रखना है एस एम एस, या फिर अभी के लिए हम लिखेंगे सी एच टू, इंटर की प्रेस कीजिए और आपका प्रोजेक्ट क्रिएट। तो यहाँ पर डी I R करके आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर सी एच टू एक दिखेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आकर, तो एक सी एच वन था पहले, हमने ये वर्जन भी क्रिएट किया था तो ये मिल गया सी एच टू। इसके अंदर आपको एक इनर प्रोजेक्ट फोल्डर दिखेगा, मैं आपको बताऊँगा स्ट्रक्चर पूरा बाद में।
एक जिस नाम से आप अपना प्रोजेक्ट बनाते हैं उस नाम से एक फोल्डर क्रिएट होता है, उसी नाम से एक इसके अंदर में एक और प्रोजेक्ट फोल्डर क्रिएट होता है। इसको कहते हैं इनर प्रोजेक्ट फोल्डर और इसको कहते हैं आउटर प्रोजेक्ट फोल्डर। ओके, तो इसके अंदर आपको कुछ फाइल्स वगैरह दिखती है, बट अब इसका डिस्कशन नहीं करना। प्रोजेक्ट हमारा क्रिएट हो चुका है, ये आप यहाँ पर देख लीजिए, और ये इसका वी एन वी है। तो ये जो इसका बाहर वी एन वी आ रहा है ये ना हो, इसी वजह से हम लोग दूसरा अप्रोच यूज़ करते हैं कि पहले फोल्डर क्रिएट कर लो फिर आप प्रोजेक्ट बनाओ। मतलब हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर एग्जिस्ट कर दे। जैसे मैं एक नया फोल्डर पहले बनाता हूँ तो प्रोजेक्ट का जो भी नाम रखना वो रख लीजिए, सी एच थ्री रखना तो सी एच थ्री, ये हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर का नाम बनेगा, प्रोजेक्ट का नाम बनेगा। प्रोजेक्ट फोल्डर का जो नाम रहता है वही नाम हमारा होता है प्रोजेक्ट का, ये ध्यान में रखिएगा। अब ये वी एन वी यहाँ पर है तो हम लोग यहाँ पर कोई वी एन वी बनाएंगे तो दूसरा नाम सोचना पड़ेगा, बस सेम नाम से रख नहीं सकते। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले फोल्डर बनाते हैं और इसके अंदर में अपना वी एन वी क्रिएट करते हैं और इसी के अंदर अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। यानी कि फोल्डर हमारे पहले से एग्जिस्ट कर रहा है तो कैसे करते हैं वो देखिए। तो यहाँ आया मैं और इसको करते हैं डीएक्टिवेट, इसके बाहर आइए और डी I R करते हैं। ये हमारा सी एच थ्री और हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर पहले से एग्जिस्ट कर रहा है या फिर प्रोजेक्ट हमारा एग्जिस्ट कर रहा है, सिर्फ फोल्डर होता है कुछ नहीं, खाली रहता है ये। तो C D C H three इसके अंदर चलते हैं और इसको डी आर करेंगे, ये खाली दिख रहा होगा आपको, खाली। अब यहाँ पर आपको एक वर्चुअल भी क्रिएट करना है, कैसे करेंगे, virtual E N V V N V, enter की प्रेस कीजिए और देखिए ये जो ई एन वी है इस, इस प्रोजेक्ट के लिए क्रिएट हो और ये, ये ई एन वी सिर्फ इसी प्रोजेक्ट के लिए है। तो यहाँ पर आप इसको सेपरेट कर पाते हैं अगर आप ये अप्रोच यूज़ करते हैं। देखिए अंदर में वी एन वी, अब यहाँ पर क्रिएट किया वी एन वी, यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट है जो हमने अभी कुछ देर पहले किया, तो ये अच्छा नहीं दिखता, इसको आपको यहाँ से इसके अंदर में डालना पड़ेगा मैनुअली, यहाँ पर इस तरीके से, तब ये अच्छा दिखेगा कि हाँ इसके अंदर में हम आ गया। बट हमारे केस में ये इसी के अंदर में हमने क्रिएट किया, क्रिएट किया, इसका इसको एक्टिवेट करते हैं तो इसके अंदर में V N V slash scripts activate, enter की प्रेस कीजिए, हमारा एक्टिवेट हो चुका है, देख सकते हैं। बट यहाँ पर पी I P freeze करने पर आपको कुछ भी दिखेगा नहीं, बिकॉज हमने कुछ भी इंस्टॉल नहीं किया इस वी एन वी में, यानी कि वर्चुअल एन वी में कुछ भी नहीं है। क्या इंस्टॉल करना है, Django. So P I P install Django install कर लिया, पहले क्रिएट किया ई एन वी, फिर एक्टिवेट किया, देन हमारा इंस्टॉल हो रहा है django और ये इंस्टॉल हो गया। देख लीजिए इंस्टॉल हो चुका है। ये इंस्टॉल इसको करते हैं क्लियर। अब हमें प्रोजेक्ट इसमें अंदर में क्रिएट करना है तो Django dash admin start project, और प्रोजेक्ट का नाम आपको वही रखना है जो आपका यहाँ पर नाम लिखा है, नहीं कि अपने पहले से जो फोल्डर का नाम रखा है वही सी एच थ्री लिखा, और यहाँ पर आपको डॉट लिखना पड़ेगा। अगर आप डॉट नहीं लिखेंगे तो क्या होगा, फोल्डर के अंदर में एक और फोल्डर क्रिएट हो जाएगा, यानी कि आपका ये आउटर प्रोजेक्ट फोल्डर भी क्रिएट करेगा और इनर प्रोजेक्ट फोल्डर भी क्रिएट करेगा। But outer project folder create ना हो, इसी वजह से हमने ये डॉट यहाँ पर दिया हुआ है। तो सिंपली डॉट लिखिए और अभी आपको दिखाता हूँ यहाँ पर देखिए सी एच थ्री ये हमारा है, इसके अंदर में सिर्फ एक वी एन वी है और कुछ नहीं। सिंपली यहाँ पर इंटर की प्रेस करते हैं तो हमारा यहाँ पर आप आके देखिएगा तो आपको एक इनर प्रोजेक्ट फोल्डर भी दिख जाएगा। तो आउटर, आउटर प्रोजेक्ट फोल्डर आप मैनुअली यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं इस केस में, और इसमें सी एच टू में क्या था कि वह आउटर प्रोजेक्ट फोल्डर भी क्रिएट करता है और इनर भी क्रिएट करता है आपके लिए। बट यहाँ पर आउटर आप अपनी मर्जी से पहले क्रिएट कर लीजिए, फिर आप इसमें ये जो इनर है ये आपका django डैश एडमिन ये कमांड क्रिएट करके आपको देगा। तो ये तरीका आजकल यूज़ होता है ज़्यादा, इसलिए मैंने आपको ये तरीका दिखाया है। सो दोस्तों बस इतना ही है। फिर अब आप जब भी काम करेंगे अपने प्रोजेक्ट में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसके अंदर में आके वो इसे एक्टिवेट करना पड़ेगा। जैसे मैं अगर आप इसको मैं अगर इसको आपको रन करके दिखाऊं तो python manage dot P Y run server enter key press करते हैं और ये हमारा रन हो गया। देखिए यहाँ पर वेब ब्राउजर आपको ये इस तरीके से दिखेगा, दिस इंस्टॉल वर्क सक्सेसफुली। ये हमारा रन हो रहा है लोकल होस्ट पे 8000 पोर्ट पे। ये django का प्रोजेक्ट है, जो डिफॉल्ट थीम होता है वो थीम आपको दिखाई देगा। सो मान लीजिए कल मुझे इसको वापस से रन करना है तो कैसे करेंगे, उसके लिए क्या करना है, इसको स्टॉप करना है। सर्वर को कैसे स्टॉप करते हैं, कंट्रोल सी प्रेस कीजिएगा, ये स्टॉप हो जाएगा। सो मान लीजिए मैंने इसको एग्जिट कर दिया, टर्मिनल हमारा गायब, ठीक। वापस से सी एम डी करके ओपन करता हूँ मैं, ये सी एम डी, और इसको करते हैं सी एल एस। तो जाना है पहले अपने प्रोजेक्ट फोल्डर के बाद सी पास, तो C D django five C D C H three यहाँ पर है मैं। अब यहाँ पर आपको पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अपना वर्चुअल एन भी एक्टिवेट करना पड़ेगा। एक्टिवेट करने के लिए क्या करना है, आपको लिखना पड़ेगा इसमें वी एन वी। देख लीजिएगा कि आपकी एन वी का क्या नाम है, आप डी आर करके देख सकते हैं, वी एन वी इसका नाम है। तो V E N V slash script slash activate, enter key press कीजिए और आपको ये एक्टिवेट करके दे देगा। अब यहाँ पर आप अपना python manage dot P Y जो भी रन सर्वर है, आप सर्वर रन करके अपना प्रोजेक्ट देख सकते हैं। याद रहे ये वाला कमांड आपको एक्टिवेट करने के लिए, ये आपको याद नहीं रहता तो आप यहाँ पर आकर आप देख भी सकते हैं। देखिए वी एन वी के अंदर में स्क्रिप्ट फोल्डर है, इसके अंदर में एक्टिवेट ये वाला फाइल रन करना होता है, इसलिए हमने ये चूज़ किया। तो ये पाथ अगर आपको याद ना रहे तो आप यहाँ से मैनुअली आके देख लीजिए। ये विंडोज़ के लिए, लिनक्स के लिए सोर्स करके आपको ये लिखना पड़ता है, मैंने आपको पहले बताया होगा। दोस्तों बस इतना ही है इसमें। अब इसको अगर आप वी एस कोड में ओपन करना चाहते हैं तो वहाँ भी कर सकते हैं। इसको करते हैं एग्जिट और चलते हैं यहाँ पर, और ये सी एच थ्री हमारा है, इसमें राइट क्लिक करते हैं, leave more option, then open with V S code, यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो ये वी एस कोड में आपको ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। और आप टर्मिनल ओपन करना चाहते हैं यहाँ से टर्मिनल ओपन कर सकते हैं। देखिए ये वी एस कोड आपको एक्टिवेट करके देता है, ई एन वी अगर नहीं देता है तो सेम वही तरीका है, ये फोल्डर के अंदर में आप सी एच थ्री के अंदर में यहाँ पर आपको वी एन वी लिखना है, देन स्क्रिप्ट्स देन एक्टिवेट, और आप इसको एक्टिवेट कर लेंगे। ओके, देन आप यहाँ python manage dot P Y run server करके आप इसको रन कर सकते हैं प्रोजेक्ट। ओके, तो ये तरीका है। देन आप इसको डीएक्टिवेट करना चाहें तो डीएक्टिवेट कर सकते हैं, ये तरीका। ओके, यहाँ पर आपको पूरा फोल्डर स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है सामने कुछ इस तरीके से। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे लेकिन बाद में, अभी नहीं। अभी फिलहाल था कि django project कैसे क्रिएट करते हैं। तो आपको क्या करना है, मेरे चैनल में आना, सबसे पहले सब्सक्राइब करना नहीं किया तो, और इस प्लेलिस्ट को फॉलो करना है Django 5 mastery from beginner to pro. ये प्लेलिस्ट ओपन करेंगे, आपको यहाँ पर ये सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।